हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम आशुतोष है और आज मैं आप लोगों के सामने square root कैलकुलेट करने का शॉर्टकट टेक्निक एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। ये वैदिक मैथमेटिक्स पर बेस्ड एक ऐसा टेक्निक है जिसके हेल्प से आप लोग विद इन टू सेकेंड्स कोई भी फोर या फाइव डिजिट नंबर जो कि एक परफेक्ट स्क्वायर हो उसका square root कैलकुलेट कर सकेंगे। तो आइए देख लेते हैं। इसके लिए ज़रूरी होगा कि आप लोग वन टू टेन तक के स्क्वायर्स को मेमोराइज करके रखें। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं इस टेबल में मैंने वन टू टेन तक के स्क्वायर्स को लिख रखा है, ओके। क्योंकि अगर वन टू टेन तक के स्क्वायर्स अगर मेमोराइज्ड होंगे तो इसके बेसिस पे हम लोग फर्दर और भी नंबर्स के स्क्वायर को कैलकुलेट कर सकते हैं, ओके। इसलिए इसको मेमोराइज करके रखना, रखना काफ़ी ज़्यादा जरूरी होगा। तो सपोज हम लोग एक एग्जांपल से कंसीडर करते हैं। सपोज एक एग्जांपल है, सपोज एक नंबर हम लोग लेते हैं फोर सिक्स टू four. Suppose ये एक नंबर है, ओके। हम लोगों को इसका square root निकालना है। तो इसके लिए फर्स्ट स्टेप हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग इस नंबर का पेयरिंग करेंगे राइट साइड से, एक पेयर और एक ये दो पेयर, ओके। उसके बाद यहाँ देख रहे हैं कि इस नंबर में इसका यूनिट प्लेस क्या है, फोर है, ओके। और इस टेबल में हम लोग देखेंगे कि किस नंबर का स्क्वायर करने पे यूनिट प्लेस फोर आता है। तो हम लोग देख रहे हैं टू का स्क्वायर करने पे फोर आता है और एट का स्क्वायर करने पे यूनिट प्लेस जो है वो फोर आता है। तो हम लोग इस तरह से यहाँ पे लिख लेंगे कि या तो ये टू होगा या तो ये एट होगा, ओके। इस तरीके से हम लोग लिख लिए। अब फोर्टी सिक्स के लिए हम लोग को देखना होगा। तो इसमें हम लोग स्क्वायर्स में हम लोग देखेंगे स्क्वायर्स के टेबल में कि किस नंबर का स्क्वायर करने पे वो नंबर 46 या उससे कम रहता है, ओके। तो हम लोग देख रहे हैं कि यह सिक्स का स्क्वायर कर रहे हैं तो 36 हो रहा है और सेवन का स्क्वायर कर रहे हैं तो 49 हो जा रहा है, एक सीट कर जा रहा है, ओके। तो यहाँ पे हम लोग सिक्स को कंसीडर करेंगे, ओके। और सिक्स को कंसीडर करते ही हम लोग ये समझ लेंगे कि इस नंबर्स का square root जो भी होगा उसमें टेंस प्लेस सिक्स होगा, ये कंफर्म हो गया। लेकिन यूनिट प्लेस टू होगा या एट होगा, इसके लिए हम लोगों को एक टेक्निक लगाना होगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सिक्स के सक्सेसर से मल्टीप्लाई करेंगे। तो सिक्स का सक्सेसर क्या होता है, सेवन होता है, ओके। तो ये क्या आएगा, फोर्टी टू आएगा, सिक्स इंटू सेवन। अब इस फोर्टी टू को इस फोर्टी सिक्स से कंपेयर करेंगे और देखेंगे कि कंपैरिजन के बाद क्या आता है स्टेटस। तो देख रहे हैं कि फोर्टी टू और फोर्टी सिक्स में कंपेयर करने पे फोर्टी सिक्स बड़ा है और यहाँ पे ये जो नंबर्स लिखे हैं इसमें कौन बड़ा है, एट बड़ा है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख देंगे, eight. It means we can say that sixty eight will be the square root of this number four six two four, okay, clear. Suppose एक दूसरा एग्जाम्पल हम लोग कंसीडर करते हैं, एक फाइव डिजिट का हम लोग नंबर लेते हैं, suppose one five one five eight seven six, one five eight seven six. Suppose एक फाइव डिजिट का नंबर है, ओके। इसमें हम लोग क्या करेंगे, इसमें हम लोग सिमिलरली उसी तरीके से करेंगे, एक पेयर किए और एक ये दो पेयर किए, ओके। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि यस यूनिट प्लेस को कंसीडर करेंगे। यहाँ पे देखेंगे कि किसका स्क्वायर करने पे यूनिट प्लेस सिक्स आता है। तो यहाँ पे देख रहे हैं फोर का स्क्वायर करने पे यूनिट प्लेस सिक्स है और सिक्स का स्क्वायर करने पे यूनिट प्लेस जो है सिक्स है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, या तो ये फोर होगा या तो ये सिक्स होगा, ओके। अब टेंस प्लेस के लिए हम लोग देखेंगे, जैसे 158 के लिए देखेंगे तो हम लोग सपोज़ 13 का स्क्वायर करते हैं तो क्या होता है 169 होता है, और 14 का स्क्वायर करने से और भी ज़्यादा हो जाता है, और 12 का स्क्वायर करने पे 144 होता है। ओके, तो इट मीन्स यहाँ पे हम लोग कौन सा नंबर को कंसीडर करेंगे, 12 को कंसीडर करेंगे, क्योंकि 13 को कंसीडर करने से 169 हो जा रहा है जो एक्सीड कर जा रहा है। ओके, तो यहाँ पे हम लोग 12 को लिख लिए। तो हम लोग इससे क्या समझ गए कि ये 12 जो होगा वो टेंस प्लेस होगा, इसका जो भी square root होगा उसका। ओके, तो यहाँ 12 हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, इसके सक्सेसर से इसको मल्टीप्लाई करेंगे यूनिट प्लेस फाइंड आउट करने के लिए। तो 12 इंटू थर्टीन जब हम करेंगे तो क्या आएगा, 12 इंटू ट्वेल्व क्या होता है, 144 होता है, उसमें 12 और ऐड कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, वन फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। ओके, 156। अब इस 156 से हम लोग इस 158 को कंपेयर करेंगे तो क्या देख रहे हैं कि 158 बड़ा है, इसलिए यहाँ पे जो बड़ा डिजिट होगा वो यहाँ पे लिख देंगे। तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि 126 will be the square root of 15876। तो अगर इस टेक्निक को आप लोग प्रैक्टिस करें तो आप लोग विद इन टू सेकेंड्स कोई भी फोर या फाइव डिजिट नंबर्स जो कि एक परफेक्ट स्क्वायर हो उसका square root calculate very easily कर सकते हैं। ओके, उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कैरियर एजुकेशन और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड रेगुलर अपडेट्स के लिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much. Thank you.